आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम चैप्टर 33 को क्लोज करेंगे, कंप्लीट करेंगे और उसके बाद हम हाई कोर्ट को देखेंगे चैप्टर 34। तो आज हम बात करेंगे Legislative Council यानी कि विधान परिषद का महत्व क्या है और इसको राज्यसभा से कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि विधानसभा और विधान परिषद में क्या समानताएं हैं। समानताएं इन द सेंस की कितना इक्वल है ये विधानसभा से। मैंने आपको बताया था कि जब स्टेट की बात करें, राज्यों में विधानसभा को बहुत ज्यादा ताकत होती है। जो हमारे निर्माता हैं उन्होंने बोला था कि यहां पे विधान परिषद की कोई खास जरूरत है नहीं, Legislative Council एक तरीके से बाईपास है, ठीक है। मतलब जो लोग डायरेक्ट इलेक्शन में चुन के नहीं आए उनको आप Legislative Council में बिठा दो, विधान परिषद में बिठा दो। हालांकि इसकी इंपॉर्टेंस भी है, अभी हम वो भी देखेंगे। तो सबसे पहले तो यहां पे Ordinary bills आप विधान परिषद में भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आप ऑर्डिनेंस जो है उसको भी, जो ऑर्डिनेंस governor इशू करता है वो भी यहां से अप्रूव हो सकता है। उसके बाद दोस्तों मिनिस्टर या chief minister दोनों हाउस का मेंबर हो सकता है, समझ रहे हैं। फिर उसके बाद जो constitutional bodies होती है जैसे State Finance Commission, Public Service Commission, उसकी रिपोर्ट को भी ये देखता है, कंसिडर करता है, ठीक है। और state public service commission का जुरिस्डिक्शन को भी ये इनलार्ज कर सकता है। तो ये विधान परिषद की ताकत होती है, ठीक है ना। अब हम देखते हैं कि क्या क्या ताकत नहीं होती है इसके पास। सबसे पहले तो Money Bill. Money Bill मैं आपको बता चुका हूं, Money Bill Council में नहीं बल्कि assembly में इंट्रोड्यूस होता है, विधानसभा में इंट्रोड्यूस होगा, ठीक है ना। Money Bill को ना ही ये रिजेक्ट कर सकता है ना ही ये अमेंड कर सकता है, ठीक है ना। जो पूरी ताकत होती है किस, और इनफैक्ट Ordinary Bill में भी जो मेन ताकत होती है ना वो विधानसभा के पास होती है, समझ रहे हैं। उसके बाद बजट को डिस्कस तो कर सकता है लेकिन vote on demand for grants नहीं कर सकता। मतलब विधान परिषद वोट नहीं कर सकता है जो डिमांड फॉर ग्रांट्स होती हैं, समझ रहे हैं। जो पैसे दिए जाते हैं ना स्टेट बजट से, उसमें वोट नहीं कर सकता, खाली डिस्कशन हो सकता है। साथ ही साथ council जो है किसी भी मिनिस्टर को, council ऑफ ministers को रिमूव नहीं कर सकता है। Council ऑफ ministers कैसे रिमूव होंगे? नो कॉन्फिडेंस मोशन आएगा। अविश्वास प्रस्ताव जो है वो विधानसभा में आता है, विधान परिषद में कभी नहीं आता है, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों council जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ India और जो राज्यसभा के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनके इलेक्शन में भाग नहीं लेता है। ये मैंने आपको बताया था जब प्रेसिडेंट का मैं चैप्टर पढ़ा रहा था आपको, ठीक है ना, तब आपको मैंने बताया था। साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल में भी council कुछ नहीं कह सकता, ठीक है ना। उसके बाद विधान परिषद डिपेंड करता है विधानसभा पे, समझ रहे हैं कि विधान परिषद की इंपॉर्टेंस क्या है, एडवांटेज क्या है। डिसएडवांटेज ये है कि एक तो ज्यादा पैसा खर्च होता है विधान परिषद में। विधान परिषद को आपको मेंटेन करना है, किसी भी assembly को मेंटेन करना है तो आपको पैसा लगा, लगना है उस पर, एक्स्ट्रा पैसा जाता है। अब स्टेट का जो खजाना है, स्टेट ट्रेजरी है, वो खाली होती है, ठीक है। दूसरी चीज दोस्तों, यहां पे जैसा कि मैंने बताया कि बाईपास ये सबसे ज्यादा यूज होता है कि जो लोग डायरेक्टली चुन के नहीं आ रहे हैं उनको आप विधान परिषद में बैठा दो, ठीक है ना। और कुछ इंपॉर्टेंट बिल की जबरदस्ती वो लंबा खिंच जाता है, जैसे Ordinary bill जाएगा, Ordinary bill जाएगा, अब Ordinary bill पड़ा हुआ है विधान परिषद में, ठीक है। Money bill तो चलिए चौदह दिन तक उनके पास रहता है, लेकिन Ordinary bill पड़ा हुआ है छह महीने तक मैक्सिमम पड़ा रह सकता है, ठीक है। तो अगर कुछ इंपॉर्टेंट बिल्स है वो बिना बात के council में पड़ा रहता है, ठीक है। तो ये कुछ डिसएडवांटेज, इसीलिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि विधान परिषद की जरूरत क्या है, एडवांटेज क्या है। एडवांटेज ये है कि जो लोग, जो लोग डायरेक्टली चुन के नहीं आ सकते, जैसे अब अगर हम बात करें कि इसमें विधान परिषद में सोशल सर्विस जो करते हैं, कुछ इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, उनको नॉमिनेट किया जाता है। मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में, ठीक है ना, बताया था कि यहां पे इंटेलेक्चुअल्स को नॉमिनेट किया जाता है जो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट होते हैं। अब वो डायरेक्टली चुन के नहीं आ सकते, ठीक है, उनका क्षेत्र में इतनी ताकत तो होती नहीं है, लोगों का सपोर्ट होता नहीं है। ऐसे लोगों का भी रिप्रेजेंटेशन बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। Assembly जो है वो क्षेत्र को, वो टेरिटरी को रिप्रेजेंट करती है, उनके लोगों को रिप्रेजेंट करती है, तो ऐसे लोगों का रिप्रेजेंटेशन जरूरी होता है। साथ ही साथ कभी-कभी सरकार ऐसे डिसीजन ले लेती है जो बहुत जल्दबाजी में लिए जाते हैं, तो council उन पे चेक कर सकता है। तो ये कुछ एडवांटेज होते हैं, लेकिन ज्यादातर इसके डिसएडवांटेज हैं, ठीक है। लेकिन आप ये लिख के मत आइएगा, याद रखिएगा जब भी आप लिखें तो बैलेंस आंसर आपका होना चाहिए, एडवांटेजेस भी बताओ और डिसएडवांटेज भी बताओ, ठीक है ना। ये चीज हमेशा दोनों चीजें, प्रॉस एंड कॉन्स दोनों बताओ। अब राज्यसभा और council, देखिए राज्यसभा और council को अगर हम कंपेयर करें, विदाउट डाउट राज्यसभा बहुत बड़ा है, विधान परिषद उसके सामने बहुत छोटा है, ठीक है। जितनी राज्यसभा को ताकत दी है council की उतनी ताकत नहीं है, समझ रहे हैं। ये आप Money bill को छोड़ दीजिए, बाकी जितनी चीजें हैं वो सब राज्यसभा के पास है इसमें से, ठीक है। Money bill को छोड़ दीजिए, Money bill में लोकसभा, जैसे विधानसभा के पास ज्यादा ताकत है वैसे Money bill के मामले में लोकसभा के साथ पास ज्यादा ताकत है, लेकिन council और राज्यसभा का कोई कंपैरिजन नहीं है। राज्यसभा जो है वो फेडरल इक्विलिब्रियम बनाता है, समझ रहे हैं, वो बिल्कुल इक्वालिटी, जो भी डिसीजन लोकसभा राज्यसभा में तो बाकायदा वोट भी हो सकता है, बाकायदा बिल भी इंट्रोड्यूस हो सकता है, बहुत कुछ हो सकता है, आप समझ रहे हैं। तो राज्यसभा के पास ताकत है क्योंकि एक तरीके से फेडरल इक्विलिब्रियम बनाता है, ठीक है, और स्टेट की बात करता है, ठीक है। Council के पास इतनी ज्यादा ताकत नहीं है, समझ रहे हैं। उसके बाद council जो है, council में जो लोग आते हैं उनका अपना अपना इंटरेस्ट होता है, डिफरेंट इंटरेस्ट होता है, ठीक है ना, और डिफरेंटली इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं। लेकिन राज्यसभा में ऐसा नहीं है, ये स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, राज्यों के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करता है।
ये चीज आप समझे? तो ये इंपॉर्टेंट है। राज्यसभा के पास बहुत ज्यादा ताकत है, काउंसिल के पास इतनी ज्यादा ताकत नहीं है। ओके, अब हम प्रिविलेजेस की बात कर लेते हैं। ये लास्ट टॉपिक है हमारा। प्रिविलेजेस, जैसे कि मैंने आपको पिछले मतलब लोकसभा और राज्यसभा जब बता रहा था तब मैंने आपको प्रिविलेजेस ऑफ द मेंबर्स बताए थे। दो तरीके की प्रिविलेज होती है, एक तो होती है कलेक्टिव और एक होती है इंडिविजुअल। कलेक्टिव मतलब जो यहां पे मेंबर्स होते हैं कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं विधानसभा को, तो कलेक्टिव उनकी प्रिविलेज क्या है, विधानसभा उनको क्या क्या ताकत देती है, प्रिविलेजेस क्यों जरूरी है। मान लीजिए कि कल को कुछ डिस्कशन हो रहा है, प्रिविलेजेस इनको इम्यूनिटी देती है, ठीक है, एग्जेम्पशन देती है कि आपको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, हाउस चल रहा है तब आपको गिरफ्तार नहीं करेंगे। अगर मान लीजिए मेंबर्स को गिरफ्तार किया जाने लगा तो हाउस चलेगा कैसे, और फिर तो डिग्निटी पे सवाल उठ जाएंगे ना। मतलब हम उन मेंबर्स के ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं जो बैठे हैं कहां पे, assembly में, तो इसका मतलब है ऐसे लोग assembly में देश चला रहे हैं, तो ये तो फिर assembly की डिग्निटी पे सवाल उठ जाएंगे। इसीलिए प्रिविलेजेस का कंसेप्ट आया है, समझ रहे हैं। यहां पे इम्यूनिटीज मिलती है, जो मेंबर्स होते हैं कुछ जो एक्शंस होते हैं उनसे इम्यून होते हैं, समझ रहे हैं। तो अब इसमें क्या क्या है, कलेक्टिव प्रिविलेज की बात करें दोस्तों तो यहां पे ये रिपोर्ट्स को पब्लिश कर सकते हैं, डिबेट्स में हिस्सा ले सकते हैं, प्रोसीडिंग्स में हिस्सा ले सकते हैं, और अगर कोई और गलत रिपोर्ट पब्लिश करा तो उसको भी प्रोहिबिट कर सकते हैं, ठीक है। स्ट्रेंजर्स को, बाहर वाले को प्रोसीडिंग से बिल्कुल दूर रख सकते हैं, ठीक है। और सीक्रेट सिटिंग भी यहां पे ऑर्गेनाइज हो सकती है। रूल्स एंड रेगुलेशन बना सकते हैं। ये किसी भी मेंबर को पनिश किया जा सकता है, कलेक्टिव प्रिविलेज याद रखिएगा, किसी भी मेंबर को पनिश किया जा सकता है अगर वो अपनी प्रिविलेजेस को ब्रीच करता है। अगर वो, देखिए प्रिविलेजेस मतलब ऐसा नहीं है कि पूरी ताकत मिल गई यहाँ पे मेंबर्स को, इसमें भी बाकायदा रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। अगर उन रूल्स एंड रेगुलेशंस को आप अगर आप मतलब तोड़ रहे हैं तो फिर आपको सजा मिलेगी, आपको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। सजा मतलब आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, जो कि जिसकी ताकत होती है स्पीकर के पास। डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं कि नहीं करना है ये स्पीकर डिसाइड करेगा, समझ रहे हैं। हाँ, अगर अरेस्ट किया है किसी को, डिटेन किया है, कॉन्विक्ट किया, इंप्रिजनमेंट, सजा दी है, तो तुरंत इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है, समझ रहे हैं, तुरंत information, right to receive immediate information of the arrest, detention, conviction, imprisonment, release of member, ठीक है। उसके बाद ये इंक्वायरी भी कंस्टिट्यूट कर सकता है। उसके बाद कोर्ट के पास ये ताकत नहीं है, हाई कोर्ट है ना, उसके पास ये ताकत नहीं है कि जो प्रोसीडिंग्स हो रही हैं हाउस या कमिटीज की, उसकी इंक्वायरी बैठ के करे, ठीक है। हाउस का सेशन चल रहा है, कोर्ट को पसंद नहीं आया, किसी ने केस डाल दिया या कोर्ट ने खुद इंक्वायरी बैठा दी, ऐसा नहीं हो सकता, समझ रहे हैं। तो जुडिशियल इंक्वायरी नहीं हो सकती है हाउस या कमिटीज की। साथ ही साथ अगर विधानसभा के कोई भी अंदर है, मेंबर हो चाहे वो नहीं हो, उसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है।
ये चीज आप समझिए। इंडिविजुअल प्रिविलेजेस की बात करें, मेंबर्स को क्या प्रिविलेज मिलती है, मेंबर्स की बात करें तो शुरू के 40 दिन और आखिरी के 40 दिन, ठीक है, अरेस्ट नहीं, मतलब 80 दिन की तो बिल्कुल इम्यूनिटी है, आपको बिल्कुल भी अरेस्ट नहीं करेंगे। लेकिन ये सिविल केसेस में है, क्रिमिनल केसेस में नहीं है। मतलब अगर आप किसी का मर्डर करके आ गए हैं तब आपको यहां पे मतलब गिरफ्तार किया जाएगा, और प्रिवेंटिव डिटेंशन में भी आपको गिरफ्तार किया जा सकता है, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों आपको पता ही है कि state legislature में फ्रीडम ऑफ स्पीच होती है। देखते हैं ना, कई बार ऐसा होता है कि किसी बिल को फाड़ के स्पीकर के मुंह पे उड़ा देते हैं, हालांकि स्पीकर के पास ताकत होती है कि वो डिस्क्वालीफाई कर दे, बहुत सारे मेंबर्स डिस्क्वालीफाई भी हो जाते हैं, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया कि कोई भी ऐसा व्यवहार करता है तो ऐसा नहीं आप उसको कोर्ट में ले जाए, कोर्ट में इंक्वायरी नहीं हो सकती। जो हाउस के अंदर होता है ना, जो legislature के अंदर होता है वो उसके ही अंदर रहता है, उसी की ही बात रहती है, और बाहर का कोई भी उसमें हस्तक्षेप नहीं करता है। समझ रहे हैं? तो ये चीज है। ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आपको पसंद आया होगा। चैप्टर 33 कंप्लीट हो गया दोस्तों, 60% से ज्यादा हमने एम laxmikanth खत्म कर दी है। बहुत जल्द एम laxmikanth खत्म हो जाएगी। मैंने सोचा था इसको 25 मई तक निपटा दूंगा, लेकिन अब ऐसा है UPSC का एग्जाम एक्सटेंड हो गया तो जल्दी का है कि, तो अब मैं अच्छे से टाइम लूंगा, ठीक है। हालांकि ये मैक्सिमम अगर एक्सटेंड होगा तो 10 जून तक जाएगा, ओके, मतलब 10 जून तक मेरे ये एम laxmikanth, UPSC नहीं, एम laxmikanth जो है वो 10 जून तक, 10 जून तक आराम से खत्म हो जाएगी। लेकिन पहले मैंने आपसे बोला था ना 25 मई तक खत्म करूंगा, अब नहीं करूंगा क्योंकि अब एग्जाम एक्सटेंड हो गया। कुछ रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.